नमस्कार साथियों, मैं मनोज स्वराजी स्वागत करता हूं आपका। दिल मेरा हर बार ये कहने को तैयार है, कोरोना यार है, कोरोना यार है। दिल मेरा हर बार ये कहने को तैयार है, कोरोना यार है, कोरोना यार है। विजय झा जी को नमस्कार। भाइयों और बहनों, मैं उन लोगों से निवेदन करना चाहता हूं जो दाढ़ी रखते हैं, कृपया करके अपनी दाढ़ियां साफ़ करा लें। मोदी जी खासकर वो भी दाढ़ी रखते हैं, क्योंकि रिसर्च में ये दावा किया गया है कि दाढ़ियाँ, बड़ी हुई दाढ़ियों वालों को कोरोना ज़्यादा फैलता है, मास्क ढंग से उनके मुंह पर आता नहीं है। तो जो भी ज्ञान दे रहे हैं कोरोना पे, वो अपनी अपनी दाढ़ियाँ ज़रूर कटवाएं। देखिए, आज मैं ये लाइव कर रहा हूँ, इसका बहुत ही बहुत बड़ा सवाल मैं उठाना चाहता हूँ। घर में बैठ के ही सवाल उठा रहा हूँ, इसलिए बाहर जाने की इजाज़त नहीं है। तो सवाल ये है साहब कि हम लोग रेस्क्यू कर रहे हैं पूरी दुनिया से लोगों को, ला रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तानियों को, और जो बंदा अपने घर जाना चाह रहा है उसको लठ मार रहे हैं। वो पैदल जा रहा है बंदा, जयपुर रहता है, कोई दिल्ली से पैदल जा रहा है, कोई बिहार रहता है, कोई यूपी रहता है, वो पैदल ही निकल रहे हैं बेचारे, पचास पचास सौ सौ किलोमीटर, डेढ़ डेढ़ सौ किलोमीटर, जहाँ भी जैसे शहरों से पलायन कर रहे हैं लोग, तो उनको रोका जा रहा है, उनको डंडे मारे जा रहे हैं। उनको भी, उनका भी टेम्परेचर चेक कर लो, टेम्परेचर चेक करके उनको भी जाने दो। वो इंसान नहीं है क्या? नहीं, वो इंसान नहीं है। वो कोरोना फैलाने, वो कोरो, उन्होंने कोरोना फैलाया है ना। जो गरीब आदमी, जो लौंडे लपाड़े घूमते हैं गलियों में, वो कोरोना फैला रहे हैं, उन्होंने फैलाया कोरोना। और जो एसी में बैठे हुए हैं, एसी से मेरा मतलब ये नहीं, एसी खैर नॉर्मल हो गया है, लेकिन एसी से मेरा मतलब है जो बड़े बड़ी आलीशान बंगलों में बैठे हुए प्रिंस प्रिंस चार्ल्स से लेके और बड़े बड़े मंत्री संतरी, वो तो बेचारे वो कोरोना थोड़ी ना फैलाया उन्होंने। कोरोना सिर्फ गरीब आदमी फैलाता है, सारी जड़ ही गरीब है। गरीब, कमज़ोर, जो मेहनत कश, जो शहर में मजदूर जो जा रहा है, वो मेहनत कर रहा है, दो जून की रोटी कमा रहा है, वही तो कोरोना फैला रहा है, वही तो जड़ है सारे फसाद की। उस लठ बजाओ सालों में, पुलिस वालों को दे दो पावर, लठ बजाएंगे। पावर कौन दे रहा है? बैठे हुए सेवन रेस कोर्स, अब तो नाम बदल गया है, बैठे हुए बड़े बड़े आलीशान घरों में बैठे हुए पुलिस को ऑर्डर दे रहे हैं, जाओ जी लठ बजा दो। किसमें लठ बजा दो? कि वो वाली बात है कि एक कहानी थी कि ऑफिस में पिट के आते हैं बॉस से और घर में आके लठ बजाते हैं या थप्पड़ मारते हैं बच्चों को। तो ये वो हैं, अमीरों की बीमारी है और गरीबों पे कंट्रोल किया जा रहा है। बड़े बड़े लोगों की बीमारी है, अंट संट खाते हैं वो, अंट संट खाते हैं, अंट संट तरीके हैं उनके जीवन के। थोड़ा सा भी जुकाम हो जाता है तो दवाई ले लेते हैं, दवाई लेने के बाद उनकी रेजिस्टेंस पावर है ही नहीं बीमारी से लड़ने की, तुरंत डॉक्टर अवेलेबल है उनके पास। यहाँ तो लोगों के पास डॉक्टर ही अवेलेबल नहीं है, तो प्रतिरोधक क्षमता अपने आप ही बढ़ जाती है बीमारियों से। कोरोना फैल गया, कोरोना फैल गया, कोरोना फैल गया। कोरोना से ज़्यादा कोरोना का डर फैला गया, फैल गया है। सब लोग डरे हुए हैं। और डॉक्टरों को देखो, उनके बस का तो कुछ है नहीं। छत पे बैठा हुआ हूँ, ये दिखा रहा था आपको, और मोबाइल अपने आप ही घूम जाता है, क्या करूँ, आजकल मोबाइल में भी प्रॉब्लम हो गई है। डॉक्टरों को देखो, डॉक्टर तो ऐसे बन गए, पुलिस वाले बन गए हैं। इसको लठ मार दो, उसको लठ मार दो, इसको अंदर कर दो। लॉकडाउन एक्सपर्ट, कल तक डब्ल्यू एच ओ चिल्ला रहे थे, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है जी लॉकडाउन करेंगे, लॉकडाउन करेंगे, लॉकडाउन कर लेंगे। आज मैं सुबह डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट पढ़ रहा था कि लॉकडाउन से कुछ नहीं होने वाला, लॉकडाउन अंतिम इलाज नहीं है इसका। तो अब बताओ, कल तक जो डॉक्टर चिल्ला रहे थे, अरे उनको खुद नहीं पता विदेशियों को, वो क्या जाने तुम्हारे देश को। लॉकडाउन कर लोगे, रोड पे लॉकडाउन हो रहा है, गलियों में लॉकडाउन नहीं है, एसेंशियल सर्विसेज कैसे मिलेंगी लोगों को? दूध लेके आ रहे हैं, इतने एजुकेटेड हैं कि हम लोग। अरे भाई, हम लोग को लॉकडाउन हो ही नहीं सकता इस देश के अंदर। सफ़ेद झूठ बोला जा रहा है और लॉकडाउन कर भी नहीं सकते। ये सिर्फ अपनी कहेंगे हमने लॉकडाउन किया उसकी वजह से कोरोना रुक गया। कोरोना को रोकना ही है हिंदुस्तान के अंदर। यहाँ का टेम्परेचर, अब सीधी सी बात है, कोरोना कोई भी चीज़ है तो कोरोना मानव के मुंह में से निकलता है या नाक में से निकलता है या कि छींक के ज़रिए आता है, ड्रॉपलेट्स के ज़रिए आता है। वो ड्रॉपलेट्स क्या हैं? वो ड्रॉपलेट्स के अंदर जो नमी है उसकी वजह से ही तो वो चिपक रही है। वो चाहे आपके हाथ पे चिपक रही है या किसी चीज़ पे चिपक रही है। सनलाइट जब उस पर पड़ेगी ड्रॉपलेट पे तो सूख जाएगी ना, सूख जाएगी तो मिट्टी बन जाएगी, मिट्टी बन के नीचे गिर जाएगी, नहीं चिपकेगी आपके कपड़ों से। तो टेम्परेचर ऐसा हो गया है हिंदुस्तान का कि अब वो आ, कोई छींक भी मारेगा ना तो कोरोना कुछ नहीं उखाड़ सकता हमारा। पहले तो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत बढ़िया है पूरी दुनिया में। जैसे हिंदुस्तानी स्किन बेस्ट है, हमारी स्किन बेस्ट क्यों है? काले लोग हैं उनको भी स्किन की बीमारियां होती हैं, गोरे लोग हैं उनको भी स्किन की बीमारियां होती हैं, क्योंकि वो एक सर्टेन टेम्परेचर में रहते हैं, कुछ गर्मी में रहते हैं, कुछ सर्दी में रहते हैं। लेकिन हम तो सब झेल रहे हैं, गर्मी, सर्दी, तूफान, ओला, बरसा और एक हज़ार तरह की बीमारियां। हमें कहाँ मिल रहा है इलाज? जब नहीं मिल रहा तो हमारा अंदर से कुदरत ने इतनी शक्ति दे रखी है। हाँ, बुजुर्गों के लिए केयर हो सकती है, बुजुर्गों को तो वैसे भी केयर चाहिए हर चीज़ से। और कहाँ सैनिटेशन करेंगे इस देश के अंदर? जो इटली करता है, यूरोप कर रहा है सैनिटेशन, उनका तो बस का है नहीं, हमें सिखा रहे हैं सैनिट। जो तरीका इटली, यूरोप और अमेरिका में फेल हो गया उसे हम क्यों इम्प्लीमेंट करें? उन्होंने तो खूब हाथ धोए हैं, वो तो धोते ही हाथ हैं। इटली वाले, अमेरिका वाले, यूरोप वाले खूब सैनिटेशन करते हैं, वो खूब सफाई करते हैं। चम्मचों से खाना खाते हैं, हम तो हाथ से खाते हैं खाना, ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके। वो चम्मचों से खाना खाते हैं, वो बड़े हाइजीन हैं, हम बड़े गंदे लोग हैं। आपको शायद पता नहीं है, एक कहानी है आ, सच्ची साइंटिफिक, कि कुछ लोगों को रिसर्च किया, एक टीका बनाया था, अभी मैं नाम भूल रहा हूँ किस चीज़ का टीका था। तो एक साइंटिस्ट कहता है कि सब यूरोप में सबको बीमारी हो रही थी वो, तो कुछ बच्चे ना गोबर में खेल रहे थे, गोबर में और गाय के उसमें, भैंस गाय जो भी जानवर थे उसके कह रहे थे, और उनको बीमारी नहीं हुई। तो रिसर्च हुआ तो उनके अंदर कुछ रेजिस्टेंस था, वहाँ से निकाल के वो एंटीबॉडीज़ बनाए या वैक्सीन्स बनाए, उसके बाद उनकी एंटीबॉडी लेके तो वो टीका बनाया गया। अब मुझे नहीं याद आ रहा वो किस चीज़ का टीका जिसने पूरी दुनिया को बचाया। तो गंदगी में खेल के लोगों ने रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। गरीब के बच्चे गंदगी में खेलते हैं। जा अच्छा, ईश्वर ने ईश्वर ने सारे बैक्टीरिया वायरसेस बनाए, लाखों साल से हम लोग रह रहे हैं, बड़े आराम से सहज रूप से रह रहे थे, आ भी रहे हैं शरीर के अंदर, जा भी रहे हैं। यही तरीका है नेचर का हमें मजबूत करने का, हमारे डिफेंस सिस्टम को मजबूत करने का। बार बार वो हम पर अटैक करवाती है अलग अलग चीज़ों से। और अब तो ये पता भी नहीं कि नेचर का अटैक है कि ह्यूमन मेड अटैक है, लोगों ने अटैक कर दिया, क्या पता। पता चल रहा है कुछ कि चाइना ने वायरस बनाया है कि अमेरिका ने वायरस बनाया है, नेचर ने बनाया है कि इंसान ही इंसान के ऊपर।
कर दी है सैनिटेशन की, वेंटिलेटर की इंडस्ट्रीज़। अरे भाई इंफ्रास्ट्रक्चर पे पैसा लगाओ, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर पैसा लगाओ ना सीधा। इतने लाख करोड़ दे देंगे, किसको दे देंगे? सब खा जाएंगे इसके जरिए, बस पैसा निकालना है, पैसा खाना है। और झूठ हमारे प्रधानमंत्री डरा रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं इतने अनुपात में बढ़ गया, इतने अनुपात में बढ़ गया। उनको सिंपल मैथ भी नहीं आती, आठवीं क्लास का बच्चा भी जानता है कि अनुपात क्या होता है, परसेंटेज क्या होती है, रेट ऑफ रेट क्या होता है। रत रेट को कहते हैं अंग्रेजी में रेट, इंग्लिश में दर कहते हैं। किस दर से बढ़ रहा है सवाल करते थे आठवीं सातवीं छठी में हम लोग। लोगों को वो भी नहीं पता। मोदी जी ने इतना ज्ञान से अभिभूत कर दिया है उनको कि वो कह रहे हैं कि तीन लाख से चार लाख हो गया तो बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गया। अरे भाई एक से एक लाख होना एक लाख गुना होना है। एक से दो होगा यानी हंड्रेड परसेंट का उछाल, दो से चार होगा यानी फिर हंड्रेड परसेंट का उछाल। तीन लाख से चार लाख हो गया, कितने परसेंट का उछाल है? पच्चीस परसेंट का उछाल, यानी डाउन हो रहा है कोरोना, कोरोना कम हो रहा है। फिगर बड़ी लग रही होगी कि तीन लाख से एक लाख बढ़ गया, एक से दो हो गया वो फिगर ज़्यादा बड़ी है, डबल हो गया। तीन लाख से चार लाख होना यानी पच्चीस परसेंट हो गया। ये उतार जो कोरोना को जितना नुकसान करना था कर दिया। मीडियाओं ने, डरे हुए बड़े लोग ज़्यादा हैं, उनको ज़िंदगी से ज़्यादा प्यार है। जो रोज़ ही जद्दोजहद जद्दोजहद में ज़िंदगी की लगा हुआ उसको क्या मतलब कोरोना, क्या मतलब ये क्या। और आप ना वीडियो शेयर करो, ये इतना सारा फेसबुक मीडिया डरा रहा है, कम से कम कोई तो निडर आदमी निकले। मैं ये नहीं कहता घर के बाहर चले जाओ, ठीक है लॉकडाउन से ठीक है फ़ायदा हो सकता है। मैं ये भी नहीं कह रहा कि लॉकडाउन से कंप्लीट नुकसान है, लेकिन डंडे मार दो उनको। अरे अमेरिका जैसे देश ने लॉकडाउन नहीं किया, सिर्फ अपने न्यूयॉर्क में लॉकडाउन किया है। वो मूर्ख हैं क्या? और कुछ डॉक्टर कह रहे हैं, आजकल तो डॉक्टर ना अपना तो ज्ञान, हम लोग इतने डरपोक हैं, कायर हैं कि हमारी सहज बुद्धि खत्म हो गई है। हमें लगता है कि विदेशी कोई बताएगा वही तरीका सही होगा। अरे इटली का तरीका लॉकडाउन कर तो लिया, चाइना ने कर तो लिया, उनके तरीके फेल हैं भाई। हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी तरीका निकालना पड़ेगा। क्या बकवास बात है लॉकडाउन लॉकडाउन। किसी भी गली में लॉकडाउन हो सकता है क्या? हमको सवेरे दूध चाहिए, दूध की थैली से घुस जाएंगे हम, दूध की थैली से कोरोना आ जाएगा। अच्छा चलो दूध की थैली धो के कर ली उन्होंने, फिर किससे कोरोना आ जाएगा? ये मक्खी उड़ के आ रही है ना, इससे भी कोरोना आ सकता है। ये मक्खी किसी ड्रॉपलेट पे बैठे वहां से आ जाए, आपके घर में आ जाए, रोक लोगे इस मक्खी को? चलो आपने जालियां लगवा रखी है, मच्छर भी लगवा रखे हैं, मच्छर के काटने से नहीं करा, मच्छर के मच्छर जहाँ बैठ गया वहां से चिपक के आ सकता है कोरोना। अमिताभ बच्चन ने भी कल वीडियो संदेश में बोल दिया है कि मक्खी किसी मल पे बैठ जाए तो वहां से उड़ के कोरोना आ सकता है, तो मक्खी किसी थूक पे बैठ जाए तो वहां से भी कोरोना आ सकता है। तो घर में भी कहाँ बच गए आप? अरे मक्खी की छोड़ दो आप, चूहा आ गया, कुछ ने अब कुछ पालतू कुत्ते घुमा रहे थे, मुंह पे अपने मास्क लगा रखा था, कुत्ते को घुमा रहे थे गली में, कुत्ते के पैर से टच होके नहीं आएगा क्या कोरोना? अरे ये हिंदुस्तान है भाई। और सब्जियां खरीद रहे हैं, सब्जी मंडी में देखो कितनी भीड़ है। लोगों को कोरोना से डर नहीं है, लोगों को डर है कि हमें रोटी कैसे मिलेगी, हमें सब्जी कैसे मिलेगी। और कोरोना, कोई आंकड़ा बताएगा कोरोना से कितने लोग मर रहे हैं?
कितने लोग मर रहे हैं? बीस हज़ार लोग मर रहे हैं। बीस हज़ार लोग अब तक मरे हैं टोटल। बीस हज़ार में साठ से पैंसठ साल की उम्र के निकाल लो कितने मरे हैं और उनको कितनी घातक बीमारियां थी ऑलरेडी। तो ऐसा कहो कि बुजुर्गों के लिए, बुजुर्गों को आइसोलेशन करो। हर आदमी को ये कहा जाए कि बुजुर्ग हैं जो बहुत घातक रूप से बीमार हैं, उन सबको उठा के हॉस्पिटल में भर्ती कर लो ना, बाकी जवानों को छोड़ दो। अरे बुजुर्गों की परेशानी ना सरकार को, बुजुर्ग कितने साठ पैंसठ साल के हैं जो घातक बीमारियों से लैस है, उनको पहले से ही गवर्नमेंट अपने पास ले ले, हॉस्पिटलों में ले ले, उनको आइसोलेट कर ले, सब अपने घरों के बुजुर्ग वहाँ भेज दो हॉस्पिटल में, वो सेफ रहेंगे। घरों में तो वैसे ही बच्चे आएंगे कूद के खेल के इधर से उधर से, फिर उनको कोरोना लगा देंगे। अब जवान, बस ये गधों का देश है और सब तरफ गधे ही गधे घूम रहे हैं, एक से बढ़कर एक गधा है। एक तो हमारे अपर क्या बोले नहीं कह सकते ना, मान हानि हो जाती है तुरंत ही, लोग नाराज़ हो जाएंगे। तो एक आदमी बैठा हुआ ऊपर से, उसने जो कह दिया यस वही सब। और डब्ल्यू एच ओ ने कह दिया, डब्ल्यू एच ओ हर दिन अपनी स्टेटमेंट बदल रहा है। Who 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 कौन है हु, हम नहीं जानते हु। हु को पता है कि हिंदुस्तान के अंदर आदमी कितनी जुगाड़ करता है। कोरोना आ गया, कोरोना आ गया, कोरोना आ गया, ऐसी तैसी कोरोना की। मैंने बहुत सारी कविताएं लिखी है कोरोना पे, आप पढ़ें, रिलैक्स रहें, घर में भी रहें और शेयर कर दिया करिए अगर अच्छी लगे आपको वीडियो तो। पता नहीं क्यों नहीं करते हो शेयर। एक आदमी तो अलग से बोल रहा है, कुछ हमारी भी सुन लो, बाकी तो सब के डरा ही रहे हैं। कोई कह रहा है घर में घुस जाओ, कोई कह रहा है इसमें घुस जाओ, कोई कह रहा अरे कहाँ तक सैनिटेशन करोगे आप, कहाँ तक करोगे मुझे बताओ। इम्पॉसिबल है। कोरोना आना ही है और कोरोना आ चुका है और कोरोना जा चुका है। अब तो कहते हैं ना सांप निकल गया तो लकीर पीटने वाली बात है, तो ये लकीर पीटी जा रही है। अब ये नेता क्या कहेंगे, नेता कहेंगे वाह देखिए लॉकडाउन की वजह से, हमारे अथक प्रयासों की वजह से पूरे हिंदुस्तान की जनता और मोदी जी के नेतृत्व में, केजरीवाल जी के नेतृत्व में, ममता जी के नेतृत्व में और उद्धव ठाकरे के, एक वो है वहाँ का तेलंगाना का सीएम पागल हो गया, कह रहा गोली मार दो साले, उस, उसे ही गोली मार दो ना, जनता को गोली मार दो, इनके बाप का राजा किसी को भी गोली मार देंगे ये, जिसने फैलाया उसे चाइना को गोली मार के आओ, चाइना ने फैलाया है, हिंदुस्तान की जनता को गोली मार देंगे। कोई सड़क से निकले, सब अपराधी हो गए हिंदुस्तान के अंदर, जो सड़क से निकल रहा है वो अपराधी हो गया। जनता के दिमाग में ये डाल दिया देख वो निकल रहा है तो वो अपराधी, सब एक दूसरे की नज़र में अपराधी हो गए हैं। जैसे सड़क पे निकलना गुनाह हो गया, जैसे हम कोरोना हमने फैला ही दिया, हम सड़क पे क्या निकल गए, हमने कोरोना फैला दिया।
पुलिस वाले जिनको पता नहीं A B C D, doctor, यहाँ तो सब ऐसे बात कर रहे हैं, डॉक्टर को लग रहा है कि वो पुलिस का काम कर लें। तो भैया डॉक्टरों की नौकरी छोड़ के ना आप डंडा उठा लो और रोड पे निकल जाओ, पुलिस की काम कर लो। पुलिस को लगता है वो डॉक्टर का, मोदी को लगता है वो डॉक्टर का काम कर लें। मतलब हर कोई दूसरे के का फील्ड में कूदने को एकदम तैयार है। डॉक्टर बैठ जा रहा है, लॉक लॉकडाउन से वो हो जाएगा। अरे खुद को लॉकडाउन कर लो। डॉक्टर्स डॉक्टर्स सेफ जोन बना लो, जहाँ पे जिस आबादी को ज़्यादा खतरा है उस आबादी को वहाँ ले जाओ। सबको छोड़ दो कोरोना से लड़ने के लिए। लड़ेंगे हम अपनी शक्ति से कोरोना से, और लड़ भी रहे हैं। और हज़ारों वायरस आते हैं, कुछ फ्रेंडली होते हैं, कुछ नॉन फ्रेंडली होते हैं, शरीर में आते हैं चले जाते हैं। अभी से आ रहे हैं क्या, कोई नए आ रहे हैं क्या जो हिंदू मानवता को डराया जा रहा है? और कोरोना के कितने अच्छे फ़ायदे हैं। हज़ारों लोग पर डे 400-500 लोग रोड एक्सीडेंट में मरते थे हिंदुस्तान में, बच गए। पर डे हज़ारों सैकड़ों लोगों को बचा रहा है, पक्षियों को बचा रहा है, सड़कों पे मोर नाच रही है, वातावरण शुद्ध हो गया है। तो कोरोना ने प्रकृति को बचाया भाई, नेचर को बचाया है। कोरोना का शुक्रिया अदा करो और खांसो, thank you corona. किसका नुकसान हो रहा है? हमें सोचना पड़ेगा मानव को। हमारे बाप का राज है, मानव का, मानव के बाप का राज है, मानवता का कि हर जिस चीज़ को चाहे बिगाड़ दे। नदियाँ सड़ा दी हमने। जमुना जी को देखो क्या सी हालत हो रही है जमुना जी की। वो कह पाते हैं जीव बेचारे जो जमुना जी में रहते हैं, सीधा सीधा मार देते हो। जिसको देखो गला काट के खाया, मेरे मन को भाया मैं गला काट के खाया। जानवरों को बुरी तरह से मार रहे हैं, खा रहे हैं। अरे भाई अब ये कोरोना तुम्हें खा रहा है तो चिल्ला रहे हो, और खा भी कहाँ रहा है कोरोना? सारी बीमारियां गिल्टी फील कर रही हैं। कैंसर कह रहा होगा यार हमने तो पूरी दुनिया को इतना डराया, इतना डराया, इतना डराया, इतनी फिल्में बनी कैंसर के ऊपर। ये कोरोना आया साला चार पाँच दिन में ये छा गया। हम तो, तो ये कोरोना कैंसर बेचारा हो रहा है, डायबिटीज़ कर रही है, हर आदमी हमने कितने लोग मार देते हैं हम। ये कोरोना आया छा गया। वो डेंगू का मच्छर चिल्ला रहा है कि यार मेरी भी कोई सुन लो, मैं भी तो मारता हूँ लोगों को, मेरे को भी तो अटेंशन दो। सारी अटेंशन कोरोना महाराज को दे दी गई है। और मैं मोदी जी से अपील करना चाहता हूँ, जो लोग अपने घर जाना चाहते हैं, जैसे विशेष विमान से घर पे लाए आप, चाइना से लाए, वुहान से लाए, इटली से लाए, वैसे ही विशेष गाड़ियों से उन लोगों को जो सड़कों पर पैदल चल के अपने गांव जाना चाहते हैं उनको बिठाओ, उसमें उनका टेस्ट कर लो, उनका टेम्परेचर नाप लो, उनको गाड़ी में बिठाओ, उनको घर पहुंचाओ। लोग छुप छुप के जा रहे हैं गाड़ियों में बैठ के, क्या गुनाह कर रहे हैं कोई? वो अपने घर पहुंचना चाह रहे हैं, हर कोई आदमी अपने घर जाना चाह रहा है, कोई फंसा हुआ है क्या करेगा? उसे तुम्हारी गवर्नमेंट पे भरोसा नहीं है कि तुम उसको खाना खिला पाओगे, आदमियों को मार दोगे तुम।
इस डर की वजह से लाखों आदमियों को जिंदा मार रहे हो, भूखा मार रहे हो, उसकी बद्दुआ लगेगी। या तो उनका इंतजाम करो। अगर कोई भी आदमी भूख से मरता है तो हम सबको बद्दुआ लगेगी जिन्होंने लॉकडाउन को सपोर्ट किया। हम अपने को बीमार करने, अपने को हमारे को बुखार ना हो जाए, इसके लिए हम लाखों आदमियों को भूख मरा भूख के मार देंगे। हो जाए हमें बुखार, मर जाए, मरना है तो एक दिन मरना है सबको, सब मर जाओगे। तो हम किसी को लॉक कर देंगे? नहीं लॉक कर सकते। ये मानवता के विरुद्ध काम कर रहे हैं हम लोग, अपने डर की वजह से मानवता के विरुद्ध काम कर रहे हैं। आप लोगों को समझना होगा। आप लोगों को, आप लोग कुछ मैंने कविताएं लिखी है, कुछ प्रश्न भी उठाए हैं, पीछे जरा पोस्ट पढ़िए। और भक्तों से इस आजकल तो बड़ी टेंशन हो गई है, कुछ लिख दो तो मोदी भक्त नाराज हो जाएंगे, कुछ लिख दो तो राहुल के भक्त नाराज, सबने अपना अपना दबड़ा बना रखा, दबड़े में घुसे हुए हैं। कोई किसी का चमचा है, कोई किसी का चमचा है, कोई किसी का चमचा है, न्यूट्रल बात कोई करता ही नहीं है। और डरी हुई कौम है, कोई हिंदुओं से डर रहा है, कोई मुसलमान से डर रहा है, कोई कोरोना से डर रहा है। ये डर डर के ही मरना भी कोई मरना जीना है यारो, डर डर के जीना भी कोई जीना है यारो। मरना सबको है, सौ साल से ज़्यादा बड़े बिरले ही point zero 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 one percent ही सौ साल से ऊपर निकल पाते हैं। तो इसलिए मरना तो है ही सबको, काम काम है। तो मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ भाइयों, साफ़ सफाई होना ज़रूरी है, हाइजीन होना, लेकिन हाइजीन फोबिया, साफ़ सफाई फोबिया एक वो रख लिया सैनिटाइजर, उसकी भी भरोसा नहीं है कि वो सैनिटाइज करता है नहीं करता है। वो रख लिया, पॉकेट में रख लिया, बड़े घूम रहे हैं, सैनिटाइज कर रहे हैं, जगह जगह सैनिटाइज कर रहे हैं। एक जगह एक मास्क बांटने आ गया था, तो हम लोग यज्ञ में बैठे हुए थे तब की बात बता रहा हूँ, मास्क बांटने आ गया मेट्रो स्टेशन पे, तो भैया भीड़ उसको ऐसे चिपक के पड़ी क्योंकि फ्री में मिल रहा था। तो उसको मास्क, वो मास्क इसलिए कोरोना से बचाने के लिए, डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए, लेकिन लोग कूद रहे थे उस पर, एक के ऊपर एक, मुंह पे बड़े पड़े पढ़े लिखे लोग, मास्क मिल जाए मुझे, मुझे मास्क मिल जाए। भाई मास्क का क्या करोगे तुम? ये ऐसा देश है भाई, इस देश का भगवान ही मालिक है और भगवान ही इस देश को बचाता है। इस देश के इंसान इस देश को नहीं बचाता, इस देश के नेता एकदम सत्यानाश हो गए, तो डॉक्टर भी सत्यानाशी हो गए। डॉक्टर कुछ बात बताएं, लोगों को एजुकेट करें, लोगों को, ना कि डॉक्टर भी कह रहे हैं कि ये घुस जाओ, उधर घुस जाओ, घर में घुस जाओ, ये कर लो, वो कर लो, अब तो हम मर ही जाएंगे। ऐसा लग रहा है जैसे कि कल या परसों के अंदर पूरी दुनिया ख़त्म होने वाली है। दो लाख चार लाख लोग कोरोना से ग्रसित हुए हैं, उससे ज़्यादा फ्लू से ग्रसित हो जाते हैं, उससे ज़्यादा फ्लू से मर जाते हैं लोग। देखो तो सही आंकड़े निकाल के।
वो पता नहीं कहाँ कहाँ से डरा रहे हैं लोग, कोई शेर छोड़ रहा है सड़क पे, किसी ने वेंटिलेटर लगा रखा है, वेंटिलेटर की फोटोज ला रही है, बड़े लोगों को इमोशनल कर रहे हैं, ओए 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 ओए। और फिर चर्चाएं चल रही हैं कोरोना में, और कोरोना में फिर ये तो गणेश जी को दूध पिलाने से भी ज़्यादा खतरनाक व्यवस्था फैला रखी है। गणेश जी को दूध पिलाने वाली जिन लोगों को याद है कि बस कहीं से शुरू हुई थी कहानी कि गणेश जी दूध पी रहे हैं, पूरी दुनिया हिंदुस्तान दूध पिलाने लग गया। अब तो सरकारी गणेश जी बनी हुई है, डॉक्टर गणेश जी बने हुए हैं, क्योंकि इनको किसी को समझ में नहीं आ रहा क्या करें, तो कुछ भुस में लट मार रहे हैं सारे। आप लोग इतने प्यार से मेरे वीडियोस देखते हो तो इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया है आप लोगों का। वीडियोस देखते हो तो वीडियो शेयर भी करा करिए। और सभी लोगों का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं जिन्होंने लगातार मुझे देखा। और मैं आपसे अपील करता हूं कि प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करिए और घर में रहिए, लेकिन इतने भी मत डरिए, रिलैक्स रहिए, इंजॉय करिए। ये दिन है ना इंजॉय करने के लिए, नेशनल हॉलीडेज़ हैं। जैसे कोई प्रधानमंत्री या कोई बड़ा आदमी मर जाता है तो सात दिन का राष्ट्रीय शोक हो जाता है, तो कोरोना कोरोना की वजह से ये सोच लो कि इक्कीस दिन का राष्ट्रीय शोक कर दिया है। आ, तो हमारे प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं फिर उम्मीद करता हूँ कि लोग दाढ़ियाँ कटवा लेंगे अपनी। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। प्लीज़ शेयर करिए और मज़े लीजिए ज़िंदगी के। हम भी मज़े ले रहे हैं, हम ससुराल में फंसे हुए हैं भाई, निकल भी नहीं सकते इधर से। राम राम।